नमस्कार मैं हूँ संगीता राय, पुर्वांचल एक्स्प्रेस नियूस के इस वेपोर्टल में आपका स्वागत है, आईए देखते हैं इस वक्त की बड़ी खबर आजमगर मो़ जिले के करणी सेना के द्वारा एक दिन पूर समाजवाधी पार्टी के पूर प्रदेस सचीं महन चवाघन के साथ मार्पीट करने के मामले में समझवादी पार्टी आजमगर महिला प्रकोस की जिलाधेक्ष वबीता चोहान की नितिव महिला कारेकरतों ने विरोध प्रदेशन किया और जिलाधीकारी को ग्यापंसवापकर करवाई की मांग की इस दुरान महिला सबाखी जिलादेक्ष ने कहा कि मोगी जिले के कलेक्टेट पईसर में करणी सिन्ह के जिलादेक्ष वा उनके समर्थकों ने उनको अपमान जनल सब्दों से चौहान समाज को अपमानित किया विरोध करने पर उनको बुरीता से मारा पिता गया जिसे वे गंभी रूप से घाय लो गए और उनका इलाज वरार्सी में चल रहा है उन्होंने कहा कि भाजबा सरकार में पिशों की जगे जगे अपमानित किया जा रहा है चौहान समाज में इस घटना से भावी थैं कि किसी समय किसी के साथ कोई भी घटना हो सकती है मामला ये है कि हमारे चौहान समाज के भाई स्री महेंदर चौहान जो पर देश अची है समझवादी पार्टी के हमारे चोहान समाज के जो इस समय परत्मान सरकार में बन मंत्री माननी गाया चोहान जी के पोस्टर पर चपल द्वारा माला जा रहा था उसी के सिल्सिले में हमारे महिंदर चोहान भाई ग्यापन देने पहुँचे डियम का रियाल है महुजन पद में जो कि चौहान समाज के सारे भाई चौहान भाजपा को ओत भी दी और भाजपा ही सरकार में हमारे चौहान भाई मारे पिटे जा रहा है योगी जी को इस मामले में हमारे बड़े भाई को महिंदर चौहान जी को न्या दिराने का काम करें जल्दी से जल्दी जितने अपरादी हैं सब को जेल भेजने का काम करें नहीं तो इससे भी बड़ा हमारे चौहान समाज के सभी लोग इकठा होकर एक बहुत पुरे पर्देश में पूरा जन आंधोलन हम लोग कर लिये कि अब हम लोग पीछे नहीं रहेंगे चौहान एकता एकदम पीछे समाज के लोग सबी लोग मारे पिटे जा रहे हैं सबको ले करके हम लोग बहुत बड़ा आंदोलन करने जा रहे हैं अगर योगी जी से मैं निवेदन कर रही हूं हमारे भाई को अगर निया नहीं मिला तो बहुत बड़ा आंदोलन हम लोग चोहां समाज करने जा रहे हैं अगर आपको हमारी ख़बर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए